किचन में काम आने वाली 25 ज़रूरी टिप्स। नंबर एक, आप मेथी की सब्ज़ी बना रहे हैं तो मेथी की कड़वाहट को दूर करने के लिए पत्तों को थोड़ा सा नमक छिड़क कर 15 से 20 मिनट तक रख दें। बाद में अच्छे से धोकर पकाएँ, सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनेगी। नंबर दो, पनीर को लंबे समय तक ताज़ा रखने के लिए उसे किसी बर्तन भरे बर्तन में रखें और हर रोज़ उसका पानी बदलते रहें। नंबर तीन, गेहूँ, चावल, दाल के बर्तन और कंटेनर में हरे पुदीने के पत्तियाँ डाल दें, इससे इनमें कीड़े नहीं आएँगे। नंबर चार, अगर चावल जल गए हों तो थोड़ी सी लहसुन की कलियों को घी में भूनकर जले हुए चावल के ऊपर डालकर पाँच से सात मिनट के लिए ढक्कन लगाकर रखें। इससे चावलों में से जले की महक दूर हो जाएगी। नंबर पाँच, भटूरे के आटे में जल्दी खमीर उठाने के लिए उसमें ब्रेड की दो तीन स्लाइस को चूरा कर कर मिला दें। नंबर छः, बेसन का चीला टेस्टी और सॉफ्ट बनाने के लिए बेसन के घोल में थोड़ी सी दही मिलाकर फेंट लें। नंबर सात, मूंग की दाल का हलवा बनाते समय थोड़ा सा बेसन मिला दीजिए, दाल जल्दी भुन जाएगी। नंबर आठ, खाने की चीज़ों को फ्रिज में अधिक दिनों तक ना रखें क्योंकि इससे इनकी पौष्टिकता भी कम होती है और स्वाद की दृष्टि से भी सही नहीं है। नंबर नौ, उबली हुई सब्जियों को तुरंत ठंडे पानी में डाल दें और फिर पानी निचोड़ दें। इससे सब्जी का रंग भी बना रहता है और कुकिंग प्रोसेस भी ख़त्म हो जाता है। नंबर दस, धनिया मुरझा गया हो तो एक गिलास पा, गर्म पानी करके उसमें धनिए को डंडी की तरफ से भिगा दें, धनिया घंटे भर में ताज़ा हो जाएगा। नंबर ग्यारह, पोटैटो चिप्स बनाते समय अगर पानी में एक चुटकी फिटकरी डाल दी जाए तो चिप्स सफ़ेद बनती हैं। नंबर बारह, यदि सब्जी में पानी ज़्यादा हो गया हो तो ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए खसखस के बीजों को भूनें और इसका एक पेस्ट तैयार कर लें, फिर इसे ग्रेवी में डालें, मीडियम आंच पर पकाएं। नंबर तेरह, अगर आप प्याज काटते समय आंखों में आंसू आते हैं तो प्याज को फ्रीज में रख दें। फ्रीज में रखने से इसका एंजाइम, जिसकी वजह से आंखों से आंसू आता है, कम हो जाता है। ऐसे में आप बिना ज़्यादा परेशान हुए फटाफट प्याज काट सकते हैं। नंबर चौदह, जब भी पापड़ चिप्स हम स्टोर करके रखते हैं तो कुछ महीनों बाद अजीब सी महक आने लगती है। ऐसे में डब्बे में बस आप कुछ सूखी मिर्च रख दें और डब्बे का ढक्कन लगा दें। कितने दिनों बाद भी आप चेक कीजिए, कभी भी महक नहीं आएगी।
नंबर पंद्रह, दाल को ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए दाल को पहले थोड़ा रोस्ट कर लें, उसके बाद दाल बनाएँ, आपकी दाल बहुत स्वादिष्ट बनेगी। नंबर सोलह, करेले की सब्जी का कड़वापन दूर करने के लिए करेले को काट कर फिर उसमें अच्छे से नमक मिला लें और दो तीन घंटे के लिए छोड़ दें। इसके बाद पानी से अच्छे से धो लें, फिर करेले की सब्जी को बनाएँ। सब्जी बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी। नंबर सत्रह, दूध उबालते समय अगर दूध जल जाए और उसमें से जलने की महक आने लगे तो दूध में एक पान का पत्ता डालकर एक मिनट तक धीमी आंच पर उबालें, फिर पान का पत्ता निकालकर हटा दें। इससे दूध से जलने की महक नहीं आएगी। नंबर अठारह, मुलायम रोटी बनाने के लिए आटे को अच्छे से बिल्कुल मुलायम होने तक गूँथें, फिर दस मिनट का रेस्ट दें। बाद में रोटियां बनाएं। रोटियां बिल्कुल मुलायम बनेंगी और लंबे समय तक मुलायम ही रहेंगी। नंबर उन्नीस, दही से बनी हुई सारी सब्जियों में नमक तभी डालें जब तक सब्जी में उबाल ना आ जाए। पहले से नमक डालने से दही से बनी ग्रेवी फट जाती है और खट्टी भी बनती है। नंबर बीस, यदि गुथा हुआ आटा गीला हो जाए और हाथों पर चिपकने लगे तो थाली और हाथों पर थोड़ा सा घी लगाकर थोड़ी देर गूंथ लें। नंबर इक्कीस, आलू के छिलकों पर नमक लगाकर चांदी के बर्तन साफ करने से बर्तन चमक उठते हैं। नंबर बाईस, नारियल तोड़कर गिरी निकालने में बहुत दिक्कत आती है, वह आसानी से नहीं निकलती है। इसके लिए नारियल को तोड़ने से पहले फ्रीजर में 10 से 15 मिनट के लिए रख दें। इससे नारियल आसानी से टूट जाएगा और गिरी आराम से निकल जाएगी। नंबर तेईस, नए आलू का छिलका आसानी से उतारने के लिए उन्हें 10 मिनट तक नमक मिले पानी में भिगोकर रख दें। बाद में आलू छीलने से छिलका आसानी से उतर जाता है। नंबर चौबीस, प्याज काटते समय प्याज के जड़ वाले हिस्से को सबसे पहले काट कर हटा दें, फिर प्याज काटेंगे तो आंखों से पानी नहीं आएगा। नंबर पच्चीस, करेला अरबी को तीन घंटे नमक के पानी में भिगोने के पश्चात मसल कर धो लें। इससे करेले की कड़वाहट और अरबी की चिकनाहट दूर हो जाएगी। दोस्तों, हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।